हेलो अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel SV DHERWANI. जैसे कि मैंने पिछली बार आप लोगों के लिए टॉपिक डाला था Removable Partial Denture से रिजिड कनेक्टर के हिसाब से कि अगर आप एक कनेक्टर को फ्लेक्सिबल बना रहे हैं तो उसमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स होंगी, ठीक है। तो आज जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बोला था कि मैं अब कुछ वीडियोस Removable Partial Denture के रिगार्डिंग ही डालूँगी कि जैसे कुछ पहले हम लिस्ट करेंगे कुछ प्रॉब्लम्स को, जैसे फ्लेक्सिबल अगर डेंचर था या मेजर कनेक्टर था जो आपका प्रीवियस वीडियो थी तो आ, हमने वहाँ पे बारह प्रॉब्लम को इनलिस्ट किया। वैसे ही अब हम बात करेंगे, हमने उसी वीडियो में बात की थी रिगार्डिंग फोर्सेस कि भाई फोर्सेस को हम कैसे मिनिमाइज़ करते हैं, तो उसमें मैंने आपको दो तीन चीज़ें बताई थी। अब आज की जो वीडियो है वो ये है कि जैसे कि आपको पता है कि फोर्सेस जो होती हैं उसको Removable Partial Denture में मिनिमाइज़ करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। हमारे पास वर्टिकल फोर्सेस भी होती हैं और horizontal forces भी होती हैं, या आप बोल दें नॉन वर्टिकल फोर्सेस। अगर बात की जाए वर्टिकल फोर्सेस की तो टूथ जो होता है बेटर टॉलरेट करता है वर्टिकल डायरेक्टेड फोर्सेस को than the non vertical forces, या आप टॉर्किंग फोर्सेस बोल रहे हैं या horizontal forces बोल रहे हैं, ठीक है जी। तो अब बात हम कर रहे हैं रिगार्डिंग इस वीडियो में horizontal forces of RPD या horizontal forces of removable partial denture, ठीक है। अब उसके क्या क्या इफ़ेक्ट्स होंगे और उन इफ़ेक्ट्स को मिनिमाइज़ कैसे आप करेंगे, ठीक है। जो डैमेजिंग इफ़ेक्ट्स उनकी वजह से होंगे वो क्या-क्या होंगे और उन इफ़ेक्ट्स को हम मिनिमाइज़ कैसे करेंगे, ये दो चीज़ें आज मैं आप लोगों को बताऊंगी, ठीक है जी। तो अगर हम जनरल बात करें तो horizontal फोर्सेस के जो इफ़ेक्ट्स होते हैं वो excessive ridge resorption number one, ठीक है। नंबर टू होगा टिश्यू इम्पिंजमेंट, ठीक है जी। और नंबर थ्री होगा इन एफिशिएंट मैस्टिकेशन, ठीक है। ये मैंने आपको जो है ना सिंपली बता दिया, लेकिन अगर आपको बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करना है तो आप लोग ऐसे बता सकते हैं कि भाई horizontal forces के इफ़ेक्ट्स टूथ पे अलग होंगे, रिज पे अलग होंगे और डेंचर पे अलग होंगे। अगर हम बात करें टीथ की तो उसमें क्या-क्या होंगे, पेरियोडोंटल ब्रेकडाउन होगी, टिल्टिंग ऑफ अबटमेंट टूथ होगी, ठीक है, मोबिलिटी होगा और टूथ लॉस हो सकता है, क्रैक्स ऑन टीथ। ये पांच प्रॉब्लम्स आपके टीथ पे होंगे due to the horizontal forces. अगर सेकेंडली हम बात करें रिज की तो उसमें क्या होगा, एक्सेसिव रिज रिजॉर्प्शन होगी, ठीक है, या बोन रेजिडुअल जो बोन है वो लॉस हो जाएगी। उसके बाद अगर हम बात करें डेंचर की तो उसमें रॉकिंग ऑफ डेंचर हो सकती है। अगर आप रिज में मज़ीद डाल, डालना चाहें तो रिज की इन्फ्लेमेशन हो सकती है, ट्रॉमा हो सकता है, एक्सेसिव रिज रिजॉर्प्शन हो सकती है। तो ये चीज़ें जो है ना, अगर आप तीनों को अलग अलग करके बताएं, टीथ, रिज और डेंचर का, तो ये ज़्यादा सही होगा रादर देन आप वो तीन जो मैंने आप लोगों को शुरू में बता दिए। वो शुरू में बताने का मकसद ये था कि हम वही जो बुक से हमने तीन चार लाइंस पढ़ ली और हम वही बता देते हैं। तो it's better कि आप इन तीनों को क्लासीफाई करें, टूथ को, रिज को और डेंचर को, इनमें अंदर अंदर प्रॉब्लम बताएं। और जैसे कि मैंने आप लोगों को इनके प्रॉब्लम्स बताए हैं, वैसे ही मेरी स्क्रीन पे भी आप लोगों को शो होंगे, ठीक है जी। अब बात आती है इनको मिनिमाइज़ करने की, तो आप कैसे मिनिमाइज़ करोगे? अब जैसे कि नॉर्मली बुक में हम लोग पढ़ते हैं कि भाई स्टेबलाइजिंग कंपोनेंट्स दे दें, उसमें आपका रेसिप्रोकल आ गया और माइनर कनेक्टर। पर अगर प्रॉपर तरीके से आप लोगों को बताना है तो आप लोगों को ये चीज़ें बतानी होंगी जो मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि स्टेबलाइजिंग कंपोनेंट्स की तो बात की की है, वो तो बिल्कुल सही है, ठीक है। लेकिन जैसे हमने प्रॉब्लम्स को थोड़ा क्लियरली डिफ़ाइन किया है, वैसे ही सोल्यूशन को भी हम थोड़ा क्लियरली डिफ़ाइन करेंगे, ठीक है जी। तो सिंपली अगर मैं बोलूँ कि horizontal forces resist by using the stabilizing component such as reciprocal arm और माइनर कनेक्टर, ठीक है, तो वो सही नहीं होगा। तो हम ये बोल सकते हैं कि भाई स्टेबलाइजिंग कंपोनेंट्स ये दो हम बोल देंगे कि माइनर कनेक्टर और स्टेबलाइजिंग रेसिप्रोकल आर्म जो है वो रेजिस्ट करेगी। उसके अलावा फिर आप यूज़ बोल सकते हो कि यूज़ ऑफ फिजियोलॉजिकल बेसिंग हो, फंक्शनल इंप्रेशन टेक्निक हो, ब्रॉड कवरेज हो, intimate contact of denture base हो, हार्मोनियस अक्लूजन हो, correct choice of direct retainer हो, जिसमें आरपीआई आ गया, कॉम्बिनेशन क्लैस्प आ गया, ताकि आपकी फोर्सेस कम पड़े टूथ और टिश्यू पे, rigidity of major and minor connector हो, स्टेबलाइजिंग कंपोनेंट्स हो, इम्प्लांट्स आप यूज़ कर सकते हो, stress breaker, stress equalizer specially in class one and two में आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ये सारी चीज़ें अगर आप डालोगे तो आंसर थोड़ा बेहतर हो जाएगा रादर देन आप वो तीन चीज़ें बता दो, ठीक है जी। तो आज बस बेसिकली इसी प्रॉब्लम को डिस्कस करना था कि horizontal Forces के क्या क्या इफ़ेक्ट्स होते हैं और उनको आप मिनिमाइज़ कैसे करेंगे। अब नेक्स्ट वीडियो भी मेरी यही होगी कि कुछ प्रॉब्लम होगा और उसका सोल्यूशन होगा। पहले भी हमने डिस्कस किया है कि अगर रिजिडिटी नहीं होगी तो क्या प्रॉब्लम्स होंगे, और अब हमने डिस्कस किया कि horizontal Forces की क्या प्रॉब्लम होंगी। नेक्स्ट वीडियो जो मेरी होगी वो होगी रिगार्डिंग, वो मैं अभी नहीं बताऊंगी, बस वो जो है मैं आप लोगों को तभी बताऊंगी जब मैं वीडियो अपलोड करूंगी। वो भी removable partial denture के रिगार्डिंग ही होगी और उसमें भी मैंने एक प्रॉब्लम और उसका सोल्यूशन ही सोचा है, ठीक है जी। तो तब तक आप मेरी वीडियो देखें, लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लोगों के के साथ शेयर करें और मुझे दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।